बागवानी, जी हाँ, आजकल अधिकतर किसान पारंपरिक खेती यानी धान और गेहूं के अलावा बागवानी की ओर चल पड़े हैं। लेकिन बागवानी में मैंने देखा है कि अधिकतर किसान कुछ ना कुछ समस्याओं से जूझ रहे हैं। आज मैं एक गांव के बगीचे में खड़ा हूं, करहला कासिमपुर। करहला कासिमपुर गांव तहसील जलेसर में है, जो जिला एटा में आती है। और वहाँ पर एक किसान हैं, वो डॉक्टर हैं, बेसिकली स्पेशलिस्ट हैं ऑर्थोपेडिक्स में, और बहुत मशहूर डॉक्टर हैं जलेसर के। उनका नर्सिंग होम भी है, गौतम नर्सिंग होम के नाम से। किसान साथियों, उनको शौक है खेती का, तो उन्होंने कुछ बगीचे लगाए हुए हैं, जैसे अनार का बगीचा था और ये आंवले का बगीचा है, उनका मौसमी का बगीचा है, नींबू का है और फिर थोड़ा अमरूद का भी है। पिछली बार मैं सर्दियों में दिसंबर के करीब आया था इनके पास में और मैंने कुछ ट्रीटमेंट बताए थे इनको। उसका कुछ ये कर पाए, कुछ नहीं कर पाए, लेकिन जो करा किया इन्होंने वो ये अपने मुखसरी से सुनाएंगे। जितने भी किसानों के पास मैं जाता हूँ वो सब किसान वही सक्सेसफुल हैं जो पढ़े लिखे हैं। आज इनका जो ये बाग है आप देख रहे हैं, ये आंवले का बाग है और इसके अलावा इन्होंने मौसमी लगाई हुई है। देखिए कितना खूबसूरत बाग है। और इस आंवले के बाग की इकोनॉमिक्स आप इनके नाम से सुनिए। आजकल जब पिछली बार मैं आया था, इन्होंने मुझे बताया कि एन ए सेवन जो वैरायटी नरेंद्र मोहन यूनिवर्सिटी की है, जो फैजाबाद में है, उसकी वैरायटी अच्छी आई है। लेकिन अब इन्होंने उसे छोड़कर अपने बाग से आंवले की टहनियाँ लेकर उसकी कलम बनवाई है। कल मैं उस गांव में गया था जहां पर इनकी कलम बनवाई हुई थी। बहुत अच्छी नर्सरी है, पूरे भारतवर्ष में यहाँ से नर्सरी जाती है। आइए आज हम मिलते हैं डॉक्टर विजय कुमार गौतम जी से और आप उनसे जानेंगे मुख्यतः कि उन्होंने आंवले की खेती क्यों सस्टेन की और दूसरी बागवानी के बजाय वो आंवले की बागवानी की तरफ क्यों चल पड़े। इसकी इकोनॉमिक्स जानेंगे हम डॉक्टर गौतम जी से। मिलते हैं गौतम जी। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। जो दर्शक आपको देख रहे हैं उन्हें थोड़ा आप अपना परिचय दीजिए।
मैं डॉक्टर विजय कुमार गौतम हूँ और बेसिकली इसी गांव करहेला कासिमपुर जो तहसील जलेसर में है और डिस्ट्रिक्ट एटा में है, वहाँ का रहने वाला हूँ। पारंपरिक तौर से मेरे परिवार में साठ एकड़ ज़मीन थी और मेरे पिताजी बड़े प्रोग्रेसिव फार्मर्स थे यहाँ के, लेकिन मेरे एम बी बी एस और डी ऑर्थ करने के बाद में मैंने अपना नर्सिंग होम जलेसर में बनाया। मेरी वाइफ गायनिकोलॉजिस्ट हैं और हम दोनों पिछले 40 सालों से उस नर्सिंग होम को चला रहे हैं।
अच्छा सर, ये बताइए, आपकी तो बहुत अच्छी खेती थी, खूब सब साधन संपन्न लोग हैं आप जो है ना, तो आपने बागवानी करने की क्यों सोची सर?
बागवानी का जो मेरा अपना तजुर्बा है, आ, मैंने पहले तो आने के बाद में सोशल फॉरेस्ट्री की, उसके नतीजे बहुत अच्छे नहीं निकले। बबूल लगाया, यूकेलिप्टस लगाया, लेकिन इनको इकोनॉमिकली वो प्रोजेक्ट वाइबल नहीं हुआ। उसके बाद मेरे कोई मित्र थे, मेरे फादर के यहाँ चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर थे, उन्होंने कहा गौतम जी आप जो हैं आंवले का बगीचा लगाइए, और उनके कहने से हम लोगों ने ये आंवले का बगीचा एक हेक्टेयर ज़मीन में लगाया। और जो ये पौधे आंवले के दिए वो चकैया और फ्रांसिस वैरायटी के पौधे हैं, जो मैं समझता हूँ कि अब शायद पंद्रह से बीस साल पुराने पौधे हो गए हैं। मैंने दूसरी भी हॉर्टिकल्चर में मैंने प्रयास किया, मौसमी है मेरे पास, नींबू भी है, अब अमरूद भी है, अनार भी मैंने लगाया। लेकिन I found के जो ये आंवले का बगीचा है it is more successful. Reasons उसके पीछे है कि इसकी एक तो केयर बहुत कम है, बीमारियाँ बहुत कम लगती हैं, और बहुत बड़ी चीज़ है कि इसमें गांव वालों से नुकसान बहुत कम होता है। डे टू डे केयर इसकी बहुत कम है। और you will surprise to know कि इस बार मेरा ये बगीचा जो ए, एक हेक्टेयर का है, उसमें कुछ पौधे मर भी गए थे, वो साढ़े तीन लाख रुपए का ऑक्शन हुआ है। प्लस जो करौंदा लगा हुआ है उसकी चार दीवारी पर दस पंद्रह हज़ार रुपये उससे भी मुझे प्राप्त होते हैं। इन्वेस्टमेंट के नाम पर जो है मैं समझता हूँ कि हार्डली दो चार पाँच हज़ार रुपये का खर्चा होगा, क्योंकि जिसको ऑक्शन किया है उससे हमारा ये अनुबंध है कि उसकी केयर, उसका फर्टिगेशन, वाटरिंग, वो सब कुछ करेगा। तो ओवरऑल हमारे यहाँ डेढ़ लाख रुपए पर एकड़ का मोर देन दिस हमको इनकम हो रही है, और ये इनकम ट्रबल फ्री है, I can say it is trouble free. लेकिन पिछली बार मैंने ये और पाया कि अगर आप स्वयं आंवले के फलों को तोड़ करके आप बाबा रामदेव जी के यहाँ हरिद्वार में या डाबर में आप स्वयं ले जा कर के आप बेचते हैं तो ये प्रॉफिट एटलीस्ट 50% और बढ़ सकता है। तो मैं जो भी इस चैनल के माध्यम से त्यागी जी के लिए देख रहे हैं, अगर उनके पास लैंड है, वो डे टू डे केयर नहीं कर सकते हैं, घर से दूर रहते हैं, तो उन लोगों के लिए it is a very good option. मुझे बताया नरेंद्र सेवुन के बारे में लोगों ने, मेरे के मित्रों के यहाँ लगे हुए हैं। I found का नरेंद्र सेवुन में एक तो टहनियाँ बहुत टूटती हैं, टहनियाँ टूट के गिर जाती हैं।
और ये जो चकैया और फ्रांसिस वैरायटी है, ऑल्दो इट फ्रांसिस वैरायटी बहुत पुरानी वैरायटी है प्रतापगढ़ की, लेकिन this is a good variety. और आपने पौधे देखे कितने स्वस्थ पौधे हैं। एक बात और है कि आंवले के पौधे की लाइफ कंपैरेटिवली दूसरे जो बगीचों से उसकी लाइफ भी ज़्यादा होती है। अब मुझे तो पिछले 20 साल से देख रहा हूँ, बट पीपल से कि ये 50-60 साल तक पौधा चलता है। तो एक बार लगा दीजिए, केयर कर लीजिए, और बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है। और इन सब के देखते हुए this is a very good option. Thank you.
Sir sir ये बताइए कि जो आपने लगाया है, जैसे कोई किसान सोचता है आपके आसपास के, तो कुछ तो मोटिवेट होंगे इससे कि जब वो आंवले का पेड़ लगाएगा तो लगाने के कितने साल बाद फ्रूटिंग देता है?
उसको 4-5 साल के बाद में फ्रूटिंग, कमर्शियल फ्रूटिंग 4-5 साल लग जाते हैं आने में।
पाँच पाँच साल लग जाते हैं।
हाँ, तब तक इन बिटवीन आप दूसरी क्रॉप कर सकते हैं उसके अंदर।
दूसरी क्रॉप कर सकते हैं, कोई बहुत नहीं है इसमें करने।
हाँ हाँ,
अच्छा सर, ये इसका जो मौसमी का जो बगीचा हमने देखा, तो जो उसमें चवन्नी छाप मौसमी है, कल आप मुझे नर्सरी पर भी ले गए थे, वहाँ वो बनाते हैं, बहुत अच्छी मौसमी है। तो आपको इसमें क्या इकोनॉमिक्स लगी मौसमी का? कितने साल का बाग है आपका ये?
ये मौसमी का बगीचा 7-8 साल का है। बट आई फाउंड के मौसमी की care comparatively if you do the comparison with amla तो ज़्यादा है।
नहीं नहीं लगाओ, नहीं लगाओ, हाँ मैं बताऊँगा।
और फल की जो कॉस्ट है मार्केट में, पता नहीं क्या बात है कि एक, एक कहावत है गांव में, सब धान 27 सेर बिकता है, एक कहावत है, सब धान 27 सेर। मौसमी पैदा कर लो वो भी 25 रुपए किलो बिकती है, आंवला भी 25-30 बिक रहा है, और अमरूद भी 25 बिक रहा है, और सेब भी 25 बिक रहा है। ये किसान से जाता है, बाद में मॉल में जाके वो कौन किस रेट में बेच लेता है, it is a different thing. लेकिन केयर ज़्यादा है मौसमी की, नुकसान ज़्यादा होता है, गांव के बच्चे बच्चे भी घुसाते हैं तो तोड़ ले जाते हैं। लेकिन आंवला एक ऐसी चीज़ है जिसमें कि कोई नुकसान नहीं होता है, क्योंकि कोई खाता नहीं है उसको जो है।
सर मुझे ऐसा लगता है कि जो ये आंवले का आपने चुना और ये जो यहाँ पर अच्छा होता है, राजस्थान में भी बहुत अच्छा आंवला करते हैं लोग, और जो इधर उत्तराखंड में मैंने देखा जो गंगा की तलहटी में लोग हैं वहाँ भी आंवला होता है। तो <clears throat> मुझे ये बताइए आप जो है ना कि क्या इसके पीछे रीजन स्पेसिफिक है या ये जो यहाँ पर आपके थोड़ा खारा पानी है उसके कारण है?
अब मैं, मैं मुझे इतना नॉलेज नहीं है, basically I am not a horticulturist, I am not a agronomist, लेकिन प्रैक्टिकली जो है आंवला इज़ वेरी सक्सेसफुल यहाँ की लैंड में।
पर आपको ये लगा है कि बागवान सच सच
एक और बता दें कि इसकी जो आंवला है वो हाई पीएच वैल्यू पर भी हो जाता है। मेरी जो लैंड है उसकी पीएच वैल्यू 6.5 से लेकर के 8.5 तक है, तो हायर पीएच वैल्यू में <coughs> भी जो क्षारीय ज़मीन है वहाँ भी आंवला हो जाता है और खर्चा नाम मात्र का है।
ठीक आंवला और खर्चा नाम मात्र का है।
हाँ, मैं एक चीज़ और बताऊंगा, वो तो त्यागी जी ने मुझसे सवाल पूछा नहीं है, पर मैं अपनी तरफ से ही <laughs> मैं ये मैं अपना एक्सटेंशन 10 एकड़ आंवले में लगाने का और करने जा रहा हूँ अगले साल से, क्योंकि मेरे यहाँ चकबंदी थी और वो चकवक कटने के बाद में वो लैंड अलग अलग हो रही है।
नहीं, अभी मेरे सवाल सर बताइए बताइए।
जब भी आप पौधे लें, अगर आप कर सकते हैं तो आप नोन पौधों की ही ग्राफ्ट लीजिएगा। जो है मार्केट में जो चीज़ मिलती है, you never know कि आपको क्या दिया जा रहा है और पाँच साल के बाद में वो क्या निकलेगा, और जब निकलेगा तो आपके हाथ में कोई ऑप्शन नहीं होगा।
तो किसान साथियों, डॉक्टर साहब का कहना यह है कि आप अगर आसपास इस डिस्ट्रिक्ट के, इसके आसपास के किसान आंवले की चाहते हैं तो किसी भी वैज्ञानिक किसी के भ्रम में ना पड़े। एक बार अब इन पर काफ़ी फलन आया हुआ है, आप इनके बाग में आए, बहुत नॉन पर्सन है और मैं तो मुझे इतना अच्छा लगता है, मैं कल शाम भी घूमा, कल हमें एक बहुत अजीब सज्जन मिले और जहाँ भी मैं घूमता हूँ डॉक्टर साहब को लोग चलने नहीं देते, उनके इतने पैर छूते हैं यहाँ पर, मतलब सम्मानित व्यक्ति हैं। आप इनके बाग में आइए और एक नर्सरी वाले हैं यहाँ पर, इन अगर आपको अगले साल लगाना है तो इस साल उसे बता दीजिए कि डॉक्टर साहब के ये ये पेड़ के जो है ना हमारे को पौधे बनाइए, तो वो कलम लेंगे, आपको पौधे बनाएंगे और आपको ये आश्वासन रहेगा कि आपके जो है ना यही वैरायटी के पौधे मिलेंगे, जबकि आप किसी नर्सरी से लाएंगे ना उसके पास बाग है ना आपने देखा है, और आपको इस चीज़ से कभी नुकसान नहीं हुआ। एक बात और देखिए कि मैं हमेशा आपसे ये कहता हूँ कि मेरे पर भी उतना विश्वास मत करिए। जब भी बागवानी की सोचें, डॉक्टर साहब ने अनार की की सक्सेसफुल नहीं हुई है, नींबू में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, आंवले में बहुत अच्छे सक्सेसफुल हैं, मौसमी का बहुत अच्छा बाग है जो इनके कार्यकर्ता हैं, क्या नाम है तुम्हारा? ब्रजेश। ब्रजेश जी हैं। तो पिछली बार जब मैं आया था तो इन्हें कुछ शेड्यूल बताया था और अब की बार अच्छी बागवानी है, हालांकि ये अपनी पूरा प्रॉफिट वगैरह नहीं बता रहे कि क्या होता है, पर मैं देखकर समझ गया कि बहुत अच्छी मेहनत की है इन्होंने। तो ये देखें कि मेरे आसपास किस चीज़ की बागवानी होती है, कौन सा फल मिलता है। डॉक्टर साहब, आपसे सुबह हम बात कर रहे थे, जो प्रधान जी भी थे वहाँ पर, आपको अमरूद की हाई डेंसिटी और लो डेंसिटी में थोड़ा अपना एक्सपीरियंस बताइए जो मैंने से।
हाँ, मैंने जैसा देखा है हाई डेंसिटी अच्छा हो सकता है, लेकिन उन्हीं लोगों के लिए जो बहुत उसमें मेहनत मशक्क़त कर सकते हैं, जो हमेशा उसकी प्रॉपर कटिंग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने हाई डेंसिटी लगा दिया और एक साल के बाद फल तोड़ने के लिए आ जाएं। उसके लिए कटिंग की बहुत ज़रूरत है, प्रॉपर केयर की ज़रूरत है, मैन पावर की ज़रूरत है। केवल उन्हीं लोगों को चाहिए हाई डेंसिटी में जो सब कुछ ये कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते हैं तो फिर जो ट्रेडिशनल 15 फुट और 20 फुट के ऊपर पौधे लगाते हैं कि साल में एक बार कटिंग हो गई, उसके लिए लोगों को जाना चाहिए।
हाँ देखिए, ये सवाल मुझसे अक्सर बार बार पूछते हैं जी कितनी डेंसिटी पर लगाएं, तो मैं ये कहता हूँ उनको कि आप के पास कितनी ज़मीन है। अगर आपके पास एक दो एकड़ स्वयं करते हैं, आप हाई डेंसिटी पर जाइए। लेकिन अगर आपके पास दो तीन एकड़ तक ज़मीन है और आप कहते हैं कि हर काम मेरा मजदूर करेगा, तो आपको वो प्रॉफिटेबल नहीं होगी, तब आपको लो डेंसिटी पर जाना चाहिए। ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको उन किसानों के पास जाकर पता करनी होंगी कि जिनका बाग आप देखकर पता कर सकते हैं। जैसे डॉक्टर गौतम जी हैं, तो इसके आसपास एटा, बदायूं, ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, आगरा, आप आइए इनके बाग पर, इनसे ज्ञान ग्रहण करिए और इस पर कार्य करिए। डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा लगा। मैं कल से घूम रहा हूँ, बस अंतिम प्रश्न एक बार करूँगा कि जब मैं पिछली बार आया था और आपने मुझे इस बार कहा कि त्यागी जी आसपास कहीं भी होंगे तो मेरे पास मिलकर जाना, और हमने कल से काफ़ी व्यतीत किया। क्या आपको हमसे कुछ फ़ायदा हुआ या कुछ मतलब कुछ शेयर जो हमने ज्ञान आपस में किया उससे कुछ फ़ायदा हुआ? वो किसानों को बताइए सर।
नहीं नहीं, thank you very much. मुझे इसको कहने में कोई हेजिटेशन नहीं है कि जो वैज्ञानिक टिप्स जो हैं हॉर्टिकल्चर के बारे में, पौधों के बारे में त्यागी जी ने दिए हैं, they are very much fruitful. उनके अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस हैं और उनका अपनी स्टडी भी है। मैं समझता हूँ डेफिनेटली उसका बगीचे में फ़ायदा हुआ है, अमरूद में भी फ़ायदा हुआ है, आंवले में भी फ़ायदा हुआ है और मौसमी और नींबू में भी फ़ायदा हुआ है। तो डेफिनेटली वो बहुत हार्ड वर्कर हैं, प्रैक्टिकली जानते हैं और थियोरेटिकल भी जानते हैं। मैं समझता हूँ दो तरह के वैज्ञानिक होते हैं, एक तो होते हैं जो थियोरेटिकल ज़्यादातर जानते हैं, प्रैक्टिकली नॉलेज नहीं है, लेकिन ये it is a mixture of two, practical भी है थियोरेटिकल भी है। तो डेफिनेटली उनकी advice it is very much fruitful, very much fruitful. Thank you very much Tyagi ji.
किसान साथियों, ये थे डॉक्टर विजय कुमार गौतम और आप देखिए इनकी उम्र इकहत्तर वर्ष की है। तो ऐसे लोगों से मिलने से, कल मैं एक किसान से मिलकर आ गया हूँ, परसों रात को था बदायूं में, बहुत दूर एक फार्म पर थे जंगल में, मैं भी डर गया कि पता नहीं वहाँ तक गाड़ी पहुँचेगी नहीं पहुँचेगी। उनकी उम्र बहत्तर साल थी, लेकिन उनका जज्बा देखकर, डॉक्टर साहब का देखकर मुझे सबसे बड़ी तसल्ली होती है कि मैं अपने बेटे को कहता हूँ मैं अभी दस साल और जिंदा रहूँगा, क्योंकि मेरे से बड़े हैं, स्वस्थ हैं, इतनी मतलब इनको नहीं बगीचे में कुछ भी करें, किसी को दे दें ठेके पर, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन अगर इस तरह के लोग ये काम नहीं करेंगे तो देश की तरक्की नहीं हो सकती, लोगों को रोजगार नहीं मिल सकता। इसी के साथ हम डॉक्टर साहब का धन्यवाद करते हैं, इन्होंने हमसे बात की, हमें यहाँ पर बहुत अच्छी तरह रखा और अपना अनुभव साझा किया। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।